Hello everyone, welcome to Magnet Brains. My name is Hemant Umre. स्वागत किया जाता है आपके अपने चैनल Magnet Brains पे, जो प्रोवाइड करता है quality education full course content के साथ। जी हां, फुल कोर्स कंटेंट, कुछ भी ऐसा नहीं सर जो छोड़ा जाएगा, बिल्कुल सब कुछ मिलेगा, पूरा मिलेगा। जी हां, Magnet Brains से एक लौता चैनल है पूरे यूट्यूब के अंदर जो प्रोवाइड करता है 100% quality education full course content के साथ। केजी से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन दी जाती है, जिसमें पूरा CBSE बोर्ड और दिल्ली बोर्ड को कवर किया जाता है। जी हां, इसमें सारे सेगमेंट कंप्लीट करते हैं सर। सेगमेंट मींस भैया सारे टॉपिक वाइज। जी हां, सारे ncert सॉल्यूशन। जी हां, MIQs, MCQs, one shot, crash course, क्या चाहिए sir? Daily practice problem, PYQ, सब कुछ होता है। साथ ही साथ सबसे इंटरेस्टिंग ई बुक्स, ई नोट्स ये भी मिलते हैं सर जी। आपको बस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, एक लिंक मिलेगी, क्लिक कर दीजिए और अपने नोट्स को ग्रैब करिए फटाफट, शानदार तरीके से, मजेदार तरीके से। साथ ही साथ आपको एक और चैनल दिखेगा Magnet Brains का, जिसका नाम है Magnet Brains हिंदी मीडियम, जो प्रोवाइड करता है क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन बिल्कुल शानदार तरीके से, मजेदार तरीके से और लाजवाब तरीके से। हाँ बिल्कुल भाई, ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, टेंशन नहीं लेना है, सब कुछ मिलता है। लेकिन बस हिंदी मीडियम में यह है कि सर CBSE बोर्ड के साथ चार इंपॉर्टेंट बोर्ड्स को कवर करता है, MP board, UP board, Rajasthan board और बिहार बोर्ड। जी हाँ सर, कहां तक पहुंच चुके थे सर? डी एंड एफ की कहानी चल रही थी, डी एंड एफ को देखते हुए चल रहे थे, बहुत सारी चीजें हैं डी एंड एफ के अंदर। मैंने कहा ठीक है सर, क्या क्या है बताओ बताओ बताओ, डी एंड एफ के अंदर क्या है sir? D and F block में मजा आ रहा था सर। हमने देखा सर इसका एटॉमिक साइज, हमने देखा सर इसकी आयोनाइजेशन एनर्जी, हमने देखा sir lots of oxidation state बनाता है, मतलब मान ही नहीं रहा है ऑक्सीडेशन स्टेट। कहता भैया मैं टू दिखाऊंगा, तो एक कहता है मैं थ्री दिखाऊंगा, एक कहता है भैया मैं फोर, एक कहता है फाइव, तो फिर क्रोमियम आता है, कहता है मैं सिक्स। तो क्रोमियम से एक जन बगल में कहता कहता भैया आराम से, I am the boss. मैंने कहा कौन हो आप? कहता है मैग्नीज। मैंने कहा कितनी दिखा सकता हूँ? कहता सेवन। मैं चुपचाप हो गया भाई, उतर गया, और क्या करूं भाई। तो लॉट्स ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट मानना पड़ेगा। इनिशियल पे थोड़ी कम दिखा रहा था, दो तीन दो तीन, जैसे ही मिडिल पे आए थे क्रोमियम और मैग्नीज ने तो सारी हदें पार कर दी। कहते हैं हम हैं डॉन, हम हैं डॉन, जॉन बनेगा डॉन। और फिर जैसे ही एक्सट्रीम पे जाने लगे राइट साइड में, तो फिर से वहां पर आपको प्लस टू प्लस थ्री वाली देखने को मिली। ये हुआ सर, तो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट दिखा रहे थे मजेदार तरीके से, शानदार तरीके से, लाजवाब तरीके से। फिर उसके बाद हमने देखा सर, फिर क्या देखा था? आ, फिर हमने देखा सर जी आपका सबसे इंपॉर्टेंट आज ही कलर्ड कंपाउंड बनाता है। आज ही आपके पास कल आया होगा, कलर्ड कंपाउंड बनाता है। मैग्नेटिक बिहेवियर क्या था? मैग्नेटिक बिहेवियर में याद है? हाँ सर, दो तरीके के मैग्नेट बिहेवियर दिखा रहा था। मैंने कहा कौन कौन से सर जी? पैरामैग्नेटिक और डायामैग्नेटिक।
दोनों बढ़िया तरीके से दिखा रहा था, कोई दिक्कत की बात नहीं थी। मैंने कहा जब दिखा रहा था तो दिखा रहा था, क्या कर सकते हैं। और फिर सर उसमें भी लड़ाई हो गई थी। मैंने कहा क्यों, किसकी लड़ाई हो गई थी? कहते हैं सर क्या हुआ था, डाया में तो सब पेयर रहते तो डाया हो जाता है, मैग्नेटिक फील्ड को अट्रैक्ट नहीं करता, लेकिन दो पेयर वाले लड़ गए, दो पैरा वाले लड़ गए थे। मैंने कहा क्यों? कह रहे तो सर एक ने बोल दिया था मैं ज्यादा पैरामैग्नेटिक, एक ने बोला था मैं ज्यादा पैरामैग्नेटिक। तो फिर है ना एक सर थे, वो लेके आए एक मैग्नेटिक मोमेंट, उनने कहा यह बताएगा कौन ज्यादा पैरामैग्नेटिक है कौन कम है। तो उनने एक फॉर्मूला दिया था, उसको स्पिन फॉर्मूला भी कहते थे। और भैया सर आपने बताया था, मैंने कहा अच्छा बताया था, फॉर्मूले का नाम बताओ जरा, फॉर्मूला कैसा दिखता था? सर जी फॉर्मूला ऐसा दिखता था, कुछ ऐसा दिखता था, जिसमें एन होते थे number of unpaired electron, number of unpaired electron. अच्छा आप लोग से एक क्वेश्चन, इस फॉर्मूले में निकालते क्या थे? सर जी म्यू। मैंने कहा अरे यार म्यू तो था, लेकिन म्यू को कहते क्या थे? हाँ सर याद नहीं आ रहा है। मैंने कहा क्या पढ़ रहे थे? सर सर याद आया। मैंने कहा क्या? मैग्नेटिक मोमेंट। क्या कहते थे सर? Magnetic moment. इसकी यूनिट क्या होती थी कौन बताएगा? सर मैं चाहता हूं यूनिट मैं ना बताऊं, ये आप लोग बताएं कमेंट सेक्शन में तो मजा आ जाए। इसकी यूनिट आप लोग बताएं कमेंट सेक्शन में तो मजा आ जाए, है ना। देखें तो किसमें कितना है दम, दम के रखना कदम, बिल्कुल डन डना डन डन। कमेंट सेक्शन में बताइए सर जी होता है क्या। देखो रे देखो होता है क्या, होता है क्या, देखो रे देखो, बिल्कुल कमेंट सेक्शन में आपको बताना है मुझे कि सर जी क्या है क्या नहीं है, सब कुछ, सारी कंडीशन, सारी बातें, अच्छी बुरी सब कुछ मैं छोड़ नहीं पाऊंगा भाई, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन में इसकी यूनिट चाहिए बिंदास तरीके से, ठीक है सर। फिर ये हो गया था, और यहां पर हमने देखा था कि सर जी मैग्नेटिक मोमेंट हो गया। फिर उसके बाद आई थी सर जी कलर की बात, कलर्ड कंपाउंड। तो मैंने कहा था सर कलर कंपाउंड भी इसी पे ही डिपेंड करता है, किस पे? नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन पे। यहां पर एक फिनोमेना हुआ था, किस किस को याद है? सर कुछ आप डी से पढ़ा रहे थे। मैंने कहा अरे यार पूरा तो बोल लिया करो भाई, डी डी ट्रांजिशन। सर जी कलर ही कलर की बात करी थी, फिर अपन ने याद आया क्रिम्सन रेड, कोलर रेड, ये सब चल रहा था अपना, baby pink, lavender, dark pink, इस तरीके की अपनी बातें चल रही थी, बढ़िया तरीके वाली। मैंने कहा ठीक है सर, बातें चल रही थी तो चलने देते हैं, सुंदर बातें हैं, है ना। कैसी बातें? सुंदर बातें। अगर सुंदर बातें तो सुननी तो पड़ेंगी सर जी। मैंने कहा हाँ सर सुननी तो पड़ेंगी, बिल्कुल सुननी पड़ेंगी, ठीक है। तो सर यहां तक अपन ने लास्ट क्लास में देखा था कि नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की वजह से ये सारे कंपाउंड्स जो थे डी ब्लॉक के एलिमेंट्स अच्छे खासे मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज रखते हैं जिसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होता है, और सारे के सारे कंपाउंड्स जब बनाते हैं तो इनके कंपाउंड्स कलर्ड देखने को मिलते हैं अधिकतर, क्योंकि ड्यू टू क्या नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स और अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, इनके पास अगर डी ऑर्बिटल खाली होती है तो ये एक फिनोमेना करते हैं डीडी ट्रांजिशन, जिसके चलते इनकी लाइट रेज जो ये एमिट करते हैं, जो भी रेडिएशन ये एमिट करते हैं वो विजिबल रीजन्स में उनके कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स दिखाती हैं। ऐसी बात अपनी हुई थी, ठीक है। ये था जो ये पूरा ब्यौरा पिछली क्लास का, पूरा ब्यौरा पिछली क्लास का। मैंने कहा ठीक है, पिछली क्लास में ये सब कुछ देख लिया था, मैंने कहा ठीक है सर, अब आज क्या, अब आज क्या ये बताओ पहले सर। आज ओ formation of complex compound, sir मैंने आपको कहा था छोड़ेंगे नहीं, छोड़ेंगे नहीं। हमने क्या कहा था भाई, छोड़ा नहीं जाएगा किसी को भी, सबको निपटा देंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो यह था फॉर्मेशन ऑफ कॉम्प्लेक्स कंपाउंड। क्या था sir? Formation of complex compound. हमने कहा ठीक है sir, done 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 done, बिल्कुल डन, कोई दिक्कत, कोई दुख, कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। क्या सर? नहीं होनी चाहिए। तो आज देखेंगे फॉर्मेशन ऑफ कॉम्प्लेक्स कंपाउंड। चलिए ठीक है, क्या है sir ji? Formation of complex compound. मैंने कहा ठीक है सर, ठीक है सर। ये जो ट्रांजिशन एलिमेंट्स होते हैं, क्या होते हैं सर जी? ट्रांजिशन एलिमेंट्स, या जिनको ही अपन डी ब्लॉक के एलिमेंट्स कहते हैं सर जी, ये बहुत बढ़िया कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बनाते हैं, बहुत शानदार सर। सबसे ज्यादा अगर कोई कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बनाता है तो वो यही लोग, सबसे ज्यादा अगर कोई कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बनाता है तो वो यही लोग। रीजन है सर, रीजन है पहला, ड्यू टू स्मॉल साइज। तो सर ये थोड़ी कोई रीजन हुआ, इससे छोटा तो हाइड्रोजन है, लो और छोटा ले आए। मैंने कहा अच्छा तेज हो रहे हो मेरे सामने, तो मैंने कहा लो एक और रीजन लो, इससे कोई ला सकते हो तो बताओ क्या है sir? Due to vacant d orbital. ये जो डी ऑर्बिटल होती है ये खाली डी ऑर्बिटल होती है, इसके पास पार्शियली फिल्ड डी ऑर्बिटल होती है, हाइड्रोजन के पास होती है। अब बोलो हाइड्रोजन, बोलो ना, बोलो, अब नहीं बोलोगे आप। तो ये दो रीजन इसके सबसे ज्यादा। एक और होता है, इनके ऊपर चार्ज डेंसिटी भी बहुत ज्यादा होती है, ज्यादा चार्ज दिखाते हैं तो वो भी हो सकता है, लेकिन ये दोनों सबसे इंपॉर्टेंट रीजन है sir. One of the best reason है ये दोनों कि भैया फॉर्मेशन ऑफ कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का। किसके लिए sir ji? Formation of complex compound के लिए ये दो बहुत तगड़े रीजन है। अच्छा सर, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड जब भी बनता है तो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बनने के लिए यहां पर एक, अच्छा इनको दूसरा नाम भी है इसका एक, इसको कोऑर्डिनेशन कंपाउंड भी कहते हैं, यही दूसरा नाम है इसका, ये पहला नाम है, ये दूसरा नाम है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड या फिर कॉम्प्लेक्स कंपाउंड। इसको बनने के लिए एक बॉन्ड बनता है। कोई बताएगा हाँ सर आयनिक या कोवलेंट? मैंने कहा आयनिक कोवलेंट नहीं होता भाई, उसको कहते हैं coordinate bond. Oh my god sir, oh my god sir, coordinate bond याद है? इसी को डेटिव भाई साहब लाए थे, वो डेटिव चचा, हाँ सर केमिकल बॉन्डिंग क्लास 11 बिल्कुल वही लाए थे। और इनने कहा था जब भी दो लोगों के बीच में कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेगा तो भैया तभी जाके आपका क्या बनता है, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बनता है। चलिए हो गया नोट डाउन, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है। तो बस मैं यही बोल रहा था सर जी, कोऑर्डिनेट बॉन्ड। और ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड पता है किस किस के बीच में बनता है? चलो बताता हूं, बताता हूं, बताता हूं, बताता हूं किस किस के बीच में बनता है। देखो देखो ये जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनता है ना बेटा, देखो अभी अपन ट्रांजिशन मेटल की बात करते हैं, तो ये जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनता है पता है किसके बीच में? एक तो आपका डी ब्लॉक का एलिमेंट होगा, ओ हो हो बिल्कुल, क्या होगा सर जी, डी ब्लॉक का एलिमेंट होगा, बहुत शानदार तरीके से। ये जो डी ब्लॉक का एलिमेंट होगा इस पे अपन बात करते हैं। डी ब्लॉक का जो एलिमेंट है ये क्या करता है, लिगेंड के साथ बॉन्ड बनाता है। ओ my God sir, ये वर्ड सुना सुना लग रहा है, मैंने कहा था ना लिगेंड आएगा, अपन के कलर में आ रहा था। लिगेंड सर ऐसे स्पीशीज, ऐसे एटम्स, ऐसे मॉलिक्यूल, ऐसे कंपाउंड जिनके पास लोन पेयर होते हैं। क्या होते हैं सर जी, लोन पेयर। और भैया हमारे डी ब्लॉक, अरे भाई साहब डी ब्लॉक एलिमेंट क्या होते हैं, जिनके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल होती है। क्या होती है इनके पास, वैकेंट डी ऑर्बिटल। क्या होती है सर जी, वैकेंट डी ऑर्बिटल। अब इसके पास खाली डी ऑर्बिटल है, इनके पास लोन पेयर है, तो ये कहता है दे दो दे दो, तो भैया डी ब्लॉक एलिमेंट कहता है ठीक है ले लो। तो डी ब्लॉक एलिमेंट के पास एक लोन पेयर आता है रॉकेट के तरह, नारा नारा ना ना नारा नारा ना, और ये तैयार करता है सर जी कोऑर्डिनेट बॉन्ड, और इसी कंपाउंड को अपन कहते हैं कोऑर्डिनेट कंपाउंड। क्या कहते हैं इसको सर, कोऑर्डिनेट कंपाउंड। क्या कहते हैं सर जी, कोऑर्डिनेट कंपाउंड। मजेदार तरीके से शानदार तरीके से इसको कहा जाता है कोऑर्डिनेट कंपाउंड। और मजा आता है सर, एक नंबर। मैंने क्या बोला, झकास काम होता है सर जी, झकास। कोऑर्डिनेट कंपाउंड कहा जाता है इसको, इसीलिए अपन बोलते हैं डी ब्लॉक एलिमेंट्स की। मैंने आपको दो कंडीशन बताई थी ना, वो दो कंडीशन भैया, पहला ड्यू टू स्मॉल साइज और due to vacant d orbital, इन दो की वजह से अपना यहां पर ये लोग अच्छे खासे कोऑर्डिनेट कंपाउंड बनाते हैं मजेदार तरीके से सर, लपक के। और सर मैं तो आपको कह रहा हूं अगले चैप्टर में अपन यही देखेंगे कोऑर्डिनेट कंपाउंड, बहुत सारी चीजें देखने को मिलेगी। अरे लपक के कंपाउंड बनाते हैं सर, ये देखिए Z N H two O four plus two F E C N six, ये मान लीजिए, एक मिनट रुकिए, ये है ना एफ ई और आपका एन एच थ्री सिक्स, ये देखिए कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, ये सब कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है सर। N I C L four ये कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है, एन आई सी ओ फोर ये कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है सर। देखिए सारे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है और इसमें देखिए कौन से मेटल यूज हो रहे हैं सर। देखो ना जिंक, देखो ना आयरन, देखो ना आयरन, देखो ना निकल, देखो ना निकल, मतलब ये सारे के सारे क्या हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट। और कौन से एलिमेंट है, डी ब्लॉक एलिमेंट्स है। मैंने कहा ठीक है सर, मैंने कहा बहुत बढ़िया। और सबसे ज्यादा पता है पहले ट्रांजिशन एलिमेंट्स, हाँ ट्रांजिशन सीरीज नंबर वन, सबसे ज्यादा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड यही लोग बनाते हैं, ट्रांजिशन सीरीज नंबर वन, मतलब स्कैंडियम से लेकर जिंक तक सबसे ज्यादा अगर मार्केट में अपन को देखने को मिलेंगे तो यही। और अपन ये कहते हैं कि सर अपन इसी की स्टडी ज्यादा करते हैं, फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज को अपन सबसे इंपॉर्टेंट मानते हैं, इसीलिए अपन इसको देखते भी हैं। और अपन कोशिश करते हैं फटाफट निपटाते चले जाएं इसको, क्या करते चले जाएं, फटाफट निपटाते चले जाएं, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं आएगी। जल्दी बोलो, जल्दी जल्दी जल्दी, मजेदार, शानदार और लाजवाब। क्या बोलती पब्लिक, क्या बोलती पब्लिक, जल्दी बोलेंगे। कोई दिक्कत, कोई परेशानी अगर है तो बताइए, मेरे हिसाब से तो कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। Done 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 done, अगर हो तो बताओ, मेरे हिसाब से तो नहीं है, सब क्लियर है। ए वन, ए वन, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं, पक्का? ठीक है, चलो आगे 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 देखते हैं। यस सर, अब देखिए, अब इसको पढ़ेंगे सर, अपन का हो गया ना वो, चलिए अब इसको पढ़ने वाले हैं सर। मैं चाहता हूं इससे करेंगे अपन, देखो ना ना, हम्म, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड Complex compound are those in which the metal ions bind a number of anions और न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स। ठीक है, बाइंड, मैं ब्लाइंड बोल रहा हूं, बाइंड मतलब डी ब्लॉक का एलिमेंट जब या तो न्यूट्रल एटम या तो पॉजिटिव एटम या तो नेगेटिव एटम से कंबाइन होता है थ्रू अ कोऑर्डिनेट बॉन्ड, उसको कहते हैं coordination compound. Giving complex species with, with characteristics properties, a few examples are. तो उसने कई सारे एग्जांपल्स दे दिए अपन को, मैंने भी आपको दिखाए थे। ये देखिए sir, F E C N six three minus दिख रहा है, फिर F E C N six four minus दिख रहा है, कॉपर एन एच थ्री फोर, इस सब के नाम तक लिखेंगे सर, इसके नाम भी होते हैं। हाँ, और ये देखिए P T C L four minus two, sir ये सारे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है। पहला आयरन का दे दिया, फिर आयरन का दे दिया, फिर कॉपर का दे दिया, और फिर किसका दे दिया, प्लेटिनम का दे दिया। मैंने कहा बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और अब देखिए यहां पर लिखा भी है, the chemistry of coordination compound deals with in detail in unit 5। अपन किस पे हैं अभी? अपन यूनिट नंबर 4 पे हैं, यूनिट 4 या Chapter 4 पे अपन। इसके बाद अपन जाएंगे कोऑर्डिनेट कंपाउंड पे। सर उसमें तो एकदम धुआं उड़ा देंगे, क्या उड़ा देंगे, एकदम धुआं उड़ा देंगे कोऑर्डिनेट कंपाउंड पे, मजा आ जाएगा, बोले तो एकदम झकास सर। कैसा? झकास वाला मजा। चलो डन। अब देखिए, the transition metals form a large number of complexes compound. भैया large number of complex compound बनाते हैं, क्यों? दो प्रॉपर्टी बताई थी मैंने। This is due to the comparatively smaller size, कहा था क्या नहीं कहा था? क्या होता है sir ji? Smaller size of the metal and their high ionic charge. मैंने कहा था ना उसके ऊपर चार्जेस भी ज्यादा होते हैं। सर चार्ज ज्यादा है ना तो नेगेटिव वाले को खींच लेता है, आजा आजा। हाँ सर न्यूट्रल को कैसे खींचेगा? तो बेटा न्यूट्रल में होता है डाइपोल, तो वो डाइपोल को खींच लेता है, आजा आजा, इस तरीके से, कोई दिक्कत की बात नहीं है। And the availability of d orbital for bond formation. बिल्कुल सर, इस लाइन का महत्व सबसे ज्यादा है। लास्ट वाली लाइन को तो एकदम दिल में बसा लेना सर। कहां पर? कैप्चर्ड इन हार्ट। बिल्कुल जैसा अपन स्क्रीनशॉट लेते हैं ना वैसे इसको ले लो आप, बिल्कुल इसको दिल में बसा लेना भैया, ये वाली लाइन चमकनी चाहिए, बिल्कुल चमका जल्दी। और अब दिल आया है तो भैया एक बार लाइक और शेयर हो जाए पहले बढ़िया तरीके से, नहीं तो मजा नहीं आता यार। बिल्कुल जल्दी स्क्रीनशॉट मारेंगे तभी मजा आएगा, फटाफट जल्दी स्क्रीनशॉट मारेंगे तभी मजा आएगा, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं है। डन।
Done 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 done. भाई पता होना चाहिए कि कैसे चीजें चल रही हैं। तो ये कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के बारे में पता होना चाहिए कि ट्रांजिशन मेटल्स या डी ब्लॉक के एलिमेंट सबसे ज्यादा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड बनाते हैं दो चीजों की वजह से। पहला, पहला स्मॉल साइज, दूसरा उनके पास भैया डी ऑर्बिटल खाली है, अवेलेबिलिटी है कि वो बॉन्ड फॉर्म कर सकते हैं, और सामने जो भी लिगेंड आते हैं कहता है आजा आजा ला लोन पेयर दे, लोन पेयर लेके लोन पेयर ले लेते हैं, और लोन पेयर जब भी जाता है तो एक कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बनता है, और कोऑर्डिनेशन बॉन्ड के बाद बनता है कोऑर्डिनेट बॉन्ड। क्या बनता है सर जी? Coordinate bond. कोई तकलीफ, कोई दिक्कत? मेरे हिसाब से तो दिक्कत कुछ नहीं होगी, पूरा क्लियर होगा। क्या होगा? पूरा क्लियर होगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, एकदम 101% क्लियर होगा। जल्दी देख लो, जल्दी देखो, जल्दी देखो, 101% क्लियर होगा। कोई तकलीफ, कोई तकलीफ, कोई तकलीफ हो तो बता दीजिए, मेरे हिसाब से तो कोई तकलीफ होनी नहीं चाहिए। डन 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 डन, ठीक है। अब आगे सर, हाँ अब देखिए, ओ कैटलिस्ट सर, सर कैटलिस्ट की बात हो रही है, कैटलिस्ट की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है? कैटलिस्ट की। मैंने कहा चलो भैया कैटलिस्ट की भी बात कर लेते हैं एकदम बगल में, यहीं आगे। सर डी ब्लॉक के एलिमेंट्स या फिर ट्रांजिशन एलिमेंट्स, या फिर यहां लिख दो डी ब्लॉक के एलिमेंट्स। सर ये बहुत बढ़िया कैटलिस्ट होते हैं। पहली बात कैटलिस्ट बताओगे क्या होता है? सर जी कैटलिस्ट क्या होता है ये बताओगे? मैंने कहा बता देते हैं भाई। जिसने मेरा चैप्टर नंबर थर्ड देखा है, जिसको अपन कहते हैं क्या सर? चैप्टर नंबर थर्ड, क्या कहते हैं? चैप्टर नंबर थर्ड, क्या नाम है उसका सर जी? केमिकल काइनेटिक्स। क्या कहते हैं सर जी? Chemical kinetics. तो ये जो केमिकल काइनेटिक्स है, चैप्टर नंबर थ्री जो है, जिसमें अपन केमिकल काइनेटिक्स की बात कर रहा हूं, इसमें मैंने कैटलिस्ट के बारे में पढ़ाया है जी। सर कैटलिस्ट पता है मस्त मौला इंसान है, कहता भाई मैं आऊंगा एक ही बंदे को मारूंगा, उसका नाम है एक्टिवेशन एनर्जी। भाई मैंने बताया था, पूरा बताया मैंने भैया। ये एक बैरियर होता है, इस बैरियर, ये जो बैरियर है ना, इसको ऐसे ई ए, इसको कहते हैं एक्टिवेशन बैरियर। क्या कहते हैं बेटा? Activation barrier. अब यहां पर जो होते हैं, यहां पर इस साइड हमारे, ये हमारे रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है, अब अगर इनको एक बात समझो, प्रोडक्ट बनाना है, क्या बनाना है बेटा? प्रोडक्ट बनाना है, तो सर क्या करना पड़ेगा? भैया इनको चल के जाना पड़ेगा, और सर चलने में लगती है एनर्जी, अगर उनके पास एनर्जी नहीं होगी तो वो इस बैरियर को पास नहीं कर पाएंगे। तो मतलब अगर प्रोडक्ट बनना है, क्या बनना है सर जी? प्रोडक्ट बनना है, तो आपके पास इतनी अमाउंट ऑफ एनर्जी होनी चाहिए कि आप इस एक्टिवेशन एरियर को पार कर सकें। अब भैया रिएक्टेंट के पास नहीं होती तो रिएक्शन बहुत धीरे धीरे चल रही है, बहुत स्लो चल रही है, नहीं चल पा रही है। अब आता है हमारा शेर, अब बॉस, हुक्म का एक का बॉस, कौन आ रहा है भैया? कैटलिस्ट। कैटलिस्ट कहता है यार मेरे पास तो बहुत एनर्जी है, मैं एक एक को पकड़ के ले जाऊंगा, बहुत समय लगेगा यार, मेरे को हार्ड वर्क नहीं, मेरे को स्मार्ट वर्क करना है। तो वो कहता भैया एक डायलॉग था मांझी पिक्चर का, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। तो कहता भैया इस बैरियर को तोड़ दो, चलो दे भमा भम, इस बैरियर को तोड़ना चालू हो गए, भम भम भम, इस बैरियर को दाड़ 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 तोड़ना चालू हो गए, बैरियर बैरियर टूट, बैरियर टूट, बैरियर टूट। तो इस बैरियर को पूरा नस्त नाबूद कर दिया और एक नया बैरियर बनाया। देखो रुको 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 रुको, मैं बता रहा हूं, यह बैरियर को तोड़ दिया। कितना तोड़ दिया? अब पूरा खत्म थोड़ी कर देंगे, थोड़ा बहुत, ये देखिए छोटा हो गया बैरियर। अब छोटा हो गया तो ये रही एक्टिवेशन एनर्जी, तो भैया उसने एक्टिवेशन एनर्जी को कम कर दिया। अब रिएक्टेंट मॉलिक्यूल बोल रहे होंगे सर अब तो चले जाएंगे, इतनी एनर्जी तो हम घर से लेके आए थे, रोटी सब्जी बांध के रखी थी हमने। ये देखो तो भैया पहले कितना था, इतना। कैटलिस्ट के आते मात्र इस बैरियर को उसने इतना कर दिया और अब सारे रिएक्टेंट मॉलिक्यूल काय में कन्वर्ट हो गए, प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो गए। इसी को अपन कहते हैं कि कैटलिस्ट जब भी आता है, कैटलिस्ट जो होता है increases the rate of reaction, rate of reaction by lowering activation energy, by lowering activation energy, by lowering activation energy. कोई तकलीफ? तो कैटलिस्ट एक ऐसा व्यक्ति है जो increases the rate of reaction by lowering activation energy. Clear है यहां तक बात? अब भैया ये अच्छे कैटलिस्ट क्यों होते हैं? ये तो समझ गए सर कैटलिस्ट बहुत काम की चीज है, लेकिन ये अच्छे कैटलिस्ट क्यों होते हैं सर? क्योंकि इनके पास होती है वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट, इन लोग के पास होती है वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट।
वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट का मतलब समझते हैं ना सर? वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट का मतलब होता है सर जी कि ये एक से ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट दिखाते हैं, जैसे कि iron, iron plus two plus three, nickel, platinum, palladium, सबके सब वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट दिखाते हैं। इसीलिए ये बहुत बढ़िया कैटलिस्ट होते हैं, क्योंकि सर क्या करते हैं, ये रिएक्टेंट मॉलिक्यूल के साथ आपस में रिएक्ट कर लेते हैं और फिर ये अपने साथ उनको प्रोडक्ट में कन्वर्ट करवाते हैं और फिर at the end of the reaction remains the same, और फिर उनको छोड़ के चले जाते हैं। तुम अपने रास्ते, हम अपने रास्ते। बिल्कुल बढ़िया तरीके से ऐसा काम करते हैं और काम बहुत जानदार हो जाता है। अच्छा एग्जाम्पल दिखाऊं एक दो, चलो सर आपने हेबर्स प्रोसेस पढ़ी होगी, इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है हेबर्स प्रोसेस। ये इसमें जो कैटलिस्ट होता है ना सर जी, आयरन होता है। कौन होता है? आयरन। और इसकी स्पीड को पता है, इसको ही बढ़ाने का भी एक पावर है, इसको बढ़ाने के लिए आता है कैटालिटिक एक्टिवेटर्स, पावर प्रमोटर्स, वो होता है मोलिब्डेनम, वो भी डी ब्लॉक का ही है। लो भाई, तो iron is the catalyst and molybdenum is the catalytic promoters, ठीक है। फिर एक और देखो, ये तो आपने पढ़ी होगी, सबसे आसान तो यही है, सी टू एच फोर हाइड्रोजनेशन, पढ़ी है कि नहीं पढ़ी है सबने? देखिए ये रिएक्शन, तो ये तो सबसे बेसिक है भैया, डबल बॉन्ड को सिंगल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड को डबल बॉन्ड, तो इसमें अपन यूज करते हैं निकल, प्लैटिनम और पैलेडियम, कुछ भी यूज कर लो, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं है, तीनों में से कुछ भी यूज कर लो, तीनों। तो भैया जब भी आप देखोगे ना, अधिकतर जगह कॉन्टैक्ट प्रोसेस वगैरह देखोगे, सल्फ्यूरिक एसिड बनाने के लिए उसमें वेनेडियम ऑक्साइड होता है, V two O five, vanadium भी डी ब्लॉक का एलिमेंट है। तो सर हर जगह आप देखोगे सबसे ज्यादा अगर कोई यूज होता है तो वो कौन होता है सर जी? हमारे ट्रांजिशन एलिमेंट। सबसे बढ़िया कैटलिस्ट है सर, सबसे बढ़िया, एकदम बोले तो कतई जहर वाले कैटलिस्ट होते हैं। और क्यों होते हैं? वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट, ये पहले रिएक्टेंट के साथ घुल मिल जाते हैं और रिएक्टेंट को आपस में लड़वा के काय में कन्वर्ट करते हैं, प्रोडक्ट में, और फिर खुद चले जाते हैं और कहते हैं सर अब हम किसी और की जिंदगी संवारने चले, आप अपने जीवन में खुश रहिए। जल्दी स्क्रीनशॉट मारेंगे, जल्दी स्क्रीनशॉट मारेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। Done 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 done, A one, जल्दी लिखेंगे भैया। नारन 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 नारन। तो मैं आपको कह रहा हूं ना भैया, बहुत काम की चीज है ये, ठीक है। चलो एक बार देखें आगे क्या है, चलिए आ जाइए।
The transition metals and their compounds are known for their catalytic activities. Sir बहुत जाने जाते हैं, होता ही है। This activities is ascribed to their ability to adopt multiple oxidation state and to form complexes. क्या बोला था मैंने, क्या बोला था मैंने? यहां जाइए, क्यों दिखाए जाते हैं? वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट की वजह से। भैया जो भी वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट दिखाएगा वो अच्छे कैटलिस्ट होते हैं। यहां पर वही है, देखिए मल्टीपल ऑक्सीडेशन स्टेट, ये देखिए multiple oxid, sorry multiple oxidation state, इसी वजह से ये बहुत बढ़िया कैटलिस्ट होते हैं। फिर मैंने अभी बोला सल्फ्यूरिक एसिड या कॉन्टैक्ट प्रोसेस के लिए वेनेडियम ऑक्साइड होता है, V2O5, ये vanadium oxide in contact process में यूज होता है। हेबर्स प्रोसेस अभी बताया था, कौन होता है हेबर्स प्रोसेस में? आयरन होता है। तो देखिए finely divided iron in Haber's process and nickel in catalytic hydrogenation. तो निकल कहां यूज होता है? हाइड्रोजनेशन में यूज होता है, मैंने यही बोला था आपको। Are some of the examples. Catalyst are the solid surface involve the formation of bond between reactant molecule. क्या कहा मैंने कि भैया देखो, मैं यही तो कह रहा हूं, यही तो कह रहा हूं मैं, भैया कैटलिस्ट भैया आ जाते हैं, ये रहे कैटलिस्ट भैया। एक थ्योरी हुआ करती थी, थ्योरी ऑफ एड्सॉर्प्शन, वो अब पार्ट नहीं रही क्योंकि वो सरफेस Chemistry में पढ़ते थे। तो ये देखिए सारे रिएक्टेंट आ जाएंगे, ये सब रिएक्टेंट है, बेचारे से आगे सारे रिएक्टेंट चिपक गए, सारे रिएक्टेंट इसके पास चिपक जाएंगे। अब पता क्या होता है, ये आपस में टकरा टकरा के काय में कन्वर्ट हो जाएंगे? प्रोडक्ट में। और जैसे ये प्रोडक्ट में कन्वर्ट हुए, फिर कैटलिस्ट कहता है भैया अब आपका काम हो गया, चले जाइए। वही लिखा हुआ है, formation of bond between reactant molecule and atoms of the surface of the catalyst. और first row transition metal utilise three D and four S electron for bonding. भैया सीधी सी बात है, पहली ट्रांजिशन सीरीज में किसमें फिल होता है इलेक्ट्रॉन? नहीं, किसमें इलेक्ट्रॉन फिल होते हैं? थ्री डी में, तभी तो उसका नाम थ्री डी सीरीज है। तो बॉन्ड फॉर्मेशन में कौन आएगा? थ्री डी आएगा, और कौन आएगा? फोर एस इलेक्ट्रॉन आएगा, इसके अलावा कोई नहीं आता। तो यह बात याद रखना है बिल्कुल कि कैटलिस्ट के सरफेस पे कौन आते हैं? रिएक्टेंट। ये आपस में कैटलिस्ट के साथ बॉन्ड बना लेते हैं और फिर ये रिएक्टेंट आपस में टकराएंगे और क्या बना लेंगे? प्रोडक्ट, और फिर प्रोडक्ट इस सरफेस से चला, चला जाएगा और कैटलिस्ट वैसे के वैसा ही आपको मिल जाएगा। तो कैटलिस्ट में कोई फर्क नहीं आता। अगर मैं आपको बोलूं, यहां पर ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिए, मैंने क्या बोला कि यहां पर कॉन्टेक्ट प्रोसेस में वेनेडियम ऑक्साइड लिया, हेबर्स प्रोसेस में आयरन लिया, तो आयरन याद रखना, अगर मैंने आयरन 10 ग्राम लिया है तो रिएक्शन होने के बाद भी 10 ग्राम होगा। सर बिल्कुल जरा सा भी इन्वॉल्व नहीं होगा, Remains unchanged at the end of the reaction. वो सिर्फ काम करवाने आया है, वो साधन है। आपको इधर से कहीं जाना है तो आप किसका सहारा लेते हैं? कैप का। तो कैप जो है वो कैटलिस्ट है, आपको ले जाके वहां छोड़ दिया, आपका काम हो गया और वो अपने रास्ते निकल गई। तो कैटलिस्ट कौन है? वो आपकी कैप थी। आपको एक जगह से दूसरे जगह रिएक्टेंट को प्रोडक्ट से मिलवा दिया, खेल खत्म। बात समझ रहे हैं जी? बिल्कुल ठीक है, डन। एक बार स्क्रीनशॉट मारेंगे फिर आगे बढ़ेंगे। चलिए हो गया नोट डाउन। तो सर ये बिल्कुल नोट डाउन कर लेना। बेसिक समझ गए क्या होने वाला है यहां पर, पक्का डन। चलो बेसिक समझ गए ना क्या होने वाला है कि कैटलिस्ट कैसे रोल पार्ट कर रहा है, समझ गए ना। सबसे पहले वो रिएक्टेंट को अपने सरफेस पर बुलाता है, रिएक्टेंट के बीच के बॉन्ड तोड़वाता है और उनको नए प्रोडक्ट्स बनवाता है और फिर वो चला जाता है। तो सर कैटलिस्ट यहां पर बहुत बढ़िया रोल पार्ट कर रहा है। कैटलिस्ट अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट को चेंज करके प्रोडक्ट्स का काम करवाता है। अभी अपन देखते हैं एक आध एग्जांपल के साथ भी देखेंगे बढ़िया तरीके से, ठीक है। ठीक है, देखो, This has the effect of increasing the concentration of the reactant and the catalyst surface and also weakening of the bond in the reactant molecule. कहा था ना मैंने कि रिएक्टेंट है उनके बीच के बॉन्ड को तोड़वाएगा और अपने साथ बॉन्ड बना लेगा और फिर रिएक्टेंट रिएक्टेंट को रिएक्ट करवा के काय में कन्वर्ट कर देगा प्रोडक्ट में, और फिर प्रोडक्ट से अपने बॉन्ड तोड़वा के चला जाएगा और एक्टिवेशन एनर्जी को लोअर कर देगा। बिल्कुल, आ, the activation energy is lowering, बात हुई थी अपनी, बिल्कुल हाँ। Also because the transition metal ion can change their oxidation state. भैया वो अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज कर लेते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होती, और करते भी हैं, कोई दिक्कत नहीं है, करते हैं। They become more effective as catalyst. For example iron three catalyst the reaction between iodine and the persulphate ion. देखो सर ये सबसे अच्छा क्वेश्चन था। एक रिएक्शन दी इनने, देखो क्या दिए, two I minus plus S two ये थी। अब यहां पर क्या हुआ, आयोडीन हो गया आई टू और ये जो परसल्फेट था ये, ये कन्वर्ट हो गया S O four minus two, ठीक है। आयोडाइड कन्वर्ट हो गया आयोडीन में और ये कन्वर्ट हो गया इसमें। इसमें यूज करा आपने आयरन सर, इसमें क्या यूज करा आपने, iron. Iron as a catalyst use हुआ। हमने कहा ठीक है सर, कैसे होगा देख लेते हैं जरा, समझते हैं इसको जरा। तो सर देखिए सबसे पहले आयरन थ्री प्लस आता है, कौन आता है, आयरन प्लस थ्री। मैंने कहा ठीक है, और अभी बाय परसल्फेट से छोड़ दो, इसको भूल जाओ, ए तू जा रहे, तू जा रहे, इसको लेके आ रहे, इसको लेके आ रहे, टू आई माइनस और ये भी दो। अब आप जानते हो आयरन की प्लस थ्री से कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज हो सकती है सर, प्लस टू हो सकती है, प्लस टू हो सकती है। मैंने कहा कर दो, प्लस टू हो गई। तो सर देखिए बात समझिए, प्लस थ्री से प्लस टू मतलब उसने इलेक्ट्रॉन को गेन कर लिया। यहां दो थे तो यहां भी दो होंगे, मतलब उसने दो इलेक्ट्रॉन गेन करें। सर कहां से मिले, कौन दे रहा होगा? सर यही भैया देंगे, इनके पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है दो, तो इनने एक एक इलेक्ट्रॉन दे दिए, तो ये क्या बचे, ये आई टू बन गए, ये आई टू बन गए। तो देखिए सर आई टू तो बन गया, आई टू तो बन गया, अब तेरा क्या होगा रे? मैंने कहा तेरे को भी निपटा देंगे, टेंशन नहीं लो। तो आयरन ने आई टू तो बना दिया भैया, आई टू से इलेक्ट्रॉन लेके। अब क्या है sir ji, two F E two plus, F E two plus है अब अपने पास, कौन है, एफ ई टू प्लस है। अब, अब लेके आओ इसको, S two O eight minus two, ठीक है। चलो अब अगर मैं आपसे एक बात बोलूं, इसका अगर आप ऑक्सीडेशन स्टेट निकालोगे तो ये हो जाएगा टू एक्स और ये सोलह, और सॉल्व करोगे तो इधर आएगा प्लस सेवन, कितना आएगा प्लस सेवन। अब भैया यहां पर कितना है टू प्लस, ये कहता है भैया मेरे को तो अपनी वापस ऑक्सीडेशन स्टेट में जाऊंगा, कहां पे, कौन सी भैया प्लस थ्री पे, कौन सी वाली पे, प्लस थ्री पे। तो ये चला गया F E plus three, two, plus two से प्लस थ्री मतलब एक इलेक्ट्रॉन का लॉस, नहीं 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 नहीं, दो है, दो इलेक्ट्रॉन का लॉस। तो वो दो इलेक्ट्रॉन किसने ले लिया, इसने ले लिया। तो ये कहता भैया मैं तो अभी प्लस सेवन था, अब तो मैं प्लस सिक्स आ गया। और प्लस सिक्स में सबसे बढ़िया कंपाउंड अगर किसी का सल्फर का होता है तो वो होता है सल्फेट। क्या होता है सर जी, सल्फेट। तो S O four minus two और दो इलेक्ट्रॉन, सॉरी टू टाइम्स। तो आप देख लो, मैं चाहूं तो आपको ऑक्सीडेशन स्टेट भी निकाल के दिखा देता हूं अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा हो तो। S two O eight minus two निकालो यहां पर, ये हो जाएगा two x plus minus two into four eight equals to minus two, तो two x minus sixteen minus two, तो टू एक्स चौदह हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू आ रही है प्लस सेवन, ठीक है। और जब आप इधर सॉल्व करोगे तो एक्स की वैल्यू आएगी सिक्स, प्लस सेवन से सिक्स मतलब उसने इलेक्ट्रॉन गेन किया और वो इलेक्ट्रॉन गेन किए जो आयरन ने दिए हैं। तो देखिए आयरन का काम क्या था सर, आयरन सिर्फ आया, ये देखो ये रही आपकी पूरी रिएक्शन, ये रिएक्शन का मैकेनिज्म था और रिएक्शन तो ऊपर लिखी है। आयरन आया, आयरन ने कहा सर मैं आऊंगा, आयरन ने कहा मैं आऊंगा, मैं आया, ठीक है देखा, और मैंने अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट बदली और फिर उसके बाद मैंने वापस अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट में गया और मुझे तो कुछ नहीं मिला लेकिन मैंने दूसरे का भला कर दिया, पूरी रिएक्शन कंप्लीट करवा के आपके सामने रख दी है। इसी को कहा जाता है सर जी कैटलिस्ट, इसी को कहा जाता है सर जी कैटलिस्ट। कोई तकलीफ नहीं है, इसी को कहा जाता है कैटलिस्ट। बढ़िया तरीके से, शानदार तरीके से और मजेदार तरीके से। और सर पता है मैं ये एग्जांपल क्यों लाया हूं, क्योंकि सर ये ncert का एग्जांपल है और एक बार बोर्ड्स में आ गया था, इसलिए मैं कहता हूं सर ncert मत छोड़ना, ncert को लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला। बिल्कुल जल्दी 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 फटाफट लिखेंगे तभी मजा आएगा, नहीं तो मजा बिल्कुल भी नहीं आने वाला है। जल्दी जल्दी करेंगे, क्या करेंगे सर? जल्दी जल्दी करेंगे। कैसे करेंगे सर? जल्दी जल्दी करेंगे, ठीक है, डन। चलो जल्दी कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं, जल्दी जल्दी, बढ़िया, डन। बढ़ू आगे, समझ में आ गया? तो ये चीज पता होना चाहिए कि सर बहुत बढ़िया catalytic properties होती है ट्रांजिशन एलिमेंट या डी ब्लॉक एलिमेंट्स के अंदर। तो सर आप देख रहे हो बैक टू बैक सारी चीजें देखने को मिल रही है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, बस चीजें चल रही है, कोई दिक्कत नहीं। जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी। चलो डन, क्लियर हुआ? तो ये बात याद रखना सर, डी ब्लॉक के एलिमेंट्स बहुत काम के होते हैं। अरे मैं आपको बता ही तो रहा हूं, अपन तीन दिन से सिर्फ उनकी प्रॉपर्टीज पढ़ रहे हैं कि वो किस किस चीज में निपुण हैं, क्या क्या प्रॉपर्टीज वो दिखाते हैं, क्या क्या प्रॉपर्टीज वो समझाते हैं, सारी चीजें अपन देखते हुए चल रहे हैं सर। तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लिया जाए पूरा, जल्दी फटाफट इसको देखो, देखो जल्दी देखो, देखो रे देखो, इसको देखो भाई, स्क्रीनशॉट लेना है, पूरा समझाया हुआ है मैंने। इसको देखो, इसको देखो, ये तो पीछे वाला ही है। फिर पीछे कुछ लिखा है, हाँ पीछे वाला और बता देता हूं मैं आपको, पीछे वाला आपको इसकी और फोटो ले लो जल्दी जल्दी फोटो लेंगे इसकी भी। बढ़िया था भाई, अच्छे से बनाया है और बहुत मेहनत लगी थी ये बनाने में, ठीक है। ये वैसे सरफेस Chemistry में पूरा बताया जाता है, लेकिन सरफेस Chemistry अब आपको चैप्टर रहा नहीं, तो कैटलिस्ट के बारे में आपको यही मिला है। थोड़ा सा केमिकल काइनेटिक्स में पता चला था, बाकी ज्यादा कुछ केमिकल काइनेटिक्स में भी पता नहीं चल पाया था। इसका तो ले ही लिया था आपने स्क्रीनशॉट। तो ये था सर जी आज के लिए, और यहां पर अपनी आज खत्म होती है। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड बनाता है डी ब्लॉक, अच्छे से समझा दिया क्यों, दो प्रॉपर्टी, एक तो उसके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल है और दूसरी उसका साइज छोटा होता है। वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट बोलना है बोल देना, ठीक है। फिर सर जी बहुत बढ़िया कैटलिस्ट होते हैं, तो कैटलिस्ट क्यों होते हैं? क्योंकि सर बहुत शानदार वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट्स दिखाते हैं और उसी के दम पे ये भैया सबका भला करते हुए चलते हैं, ठीक है। वो कहते हैं ना सबका भला जिसका हो भला। बढ़िया, कोई दिक्कत तो नहीं? क्लियर, पक्का, डन।
क्लियर है? चलिए सर, तो आज के लिए इतना ही। अब मिलेंगे कब? नेक्स्ट क्लास में। कब सर? कल। इसकी कुछ और प्रॉपर्टीज लेके, अभी खत्म नहीं हुई भैया, अच्छे से पढ़ते चलना, प्रॉपर्टीज बहुत जरूरी है, काम की है, मजा आएगा, चलते रहना है अपन को, थकना नहीं है बस। और गिरे चलेगा लेकिन उठिए फिर चलिए भाई, डरेंगे नहीं, ठीक है। रेगुलरली आपके पास Chemistry के लेक्चर्स आ रहे हैं और साथ ही साथ लाइव लेक्चर्स भी आ रहे हैं। इलेवेंथ क्लास, ट्वेल्थ क्लास दोनों रिकॉर्डेड लेक्चर आते हैं और दोनों लाइव लेक्चर्स भी आते हैं, तो बस पढ़ते चलिए। कोई भी डाउट हो भाई लिख दो, और भैया एक बार लाइक चमका जरूर हो जाए, ठीक है। मजा आ गया तो फायर वाला इमोजी लगा देना, बस आग लग जाए थोड़ी कमेंट सेक्शन में, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और सिर्फ मैं Chemistry की बात नहीं कर रहा हूं, हर सब्जेक्ट में आपको इतनी सारी चीजें करवाई जाती है बढ़िया तरीके से, शानदार तरीके से, मजेदार तरीके से और लाजवाब तरीके से। डन। आप सुनिए सर, Magnet Brains के दो चैनल हैं, English medium as well as Hindi medium, आप सभी को पता है ये बात। अगर मैं इंग्लिश मीडियम की बात करूं तो CBSE बोर्ड और दिल्ली बोर्ड दोनों, CBSE बोर्ड और दिल्ली बोर्ड दोनों करवाए जाते हैं सर, शानदार तरीके से और मजेदार तरीके से। फिर अगर मैं बात करूं तो भैया हिंदी मीडियम में CBSE के साथ Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड, ये सारे बोर्ड्स को भी कवर करते हैं बढ़िया तरीके से, लाजवाब तरीके से। फिर वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, इसको भी करवाया जाता है। भैया जो लोग थोड़ा सा मतलब इलेवेंथ में भी जुड़े होंगे ना, उनने देखा होगा कभी आके भैया क्रैश कोर्स में क्या हुआ था, पूरा Chemistry का पेपर उठ के आया है सर, पूरा Chemistry का पेपर। अब आप बताइए सर इससे ज्यादा और क्या चाहिए, और क्या चाहिए, ठीक है। और डेली प्रैक्टिस पेपर और पीवाईक्यूज भी करवाए जाते हैं, साथ ही साथ ई बुक्स, E-Notes ये भी अवेलेबल है, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, क्लिक करिए, सीधे नोट्स को पाइए, मजा आ जाएगा, एक नंबर मजा आ जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। सेशन बढ़िया लगा हो, शानदार लगा हो तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। और अगर कोई फर्स्ट टाइम आया हो तो भैया सब्सक्राइब कर लेना, तब जाके आपको पता चलेगा कल का वीडियो कब आ रहा है, कितने बजे, कैसा है, क्या नहीं, सब कुछ। तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। अगर आप चाहें तो Magnet Brains की वेबसाइट पर जाके भी सारे लेक्चर्स देख सकते हैं, प्लेलिस्ट के फॉर्म में सब मिल जाएंगे एट फ्री। और वाईटी पे भी प्लेलिस्ट है, अगर यही मजा आ रहा हो तो यहीं चलने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। तो कल फिर हाजिर होऊंगा आपके सामने एक और शानदार, एक और दमदार, एक और बढ़िया लेक्चर, किसका, d and f block का। शायद कल कुछ प्रॉपर्टीज है, कोई मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो कल कौन सी प्रॉपर्टीज आने वाली है, मैं भी तो देखूं थम्स अप के साथ कौन सी प्रॉपर्टीज आने वाली है, जल्दी बताएंगे तभी मजा आएगा। और भैया कौन कौन कैटलिस्ट है ये भी बता दो कि कौन भैया लगा हुआ है मेहनत करने में, किसी की मदद करने, जरा बताओ कौन कौन कैटलिस्ट है, ठीक है। तो कल मिलते हैं कितने बजे, सेम टाइम सेम जगह, सेम टीचर के साथ, सेम ऑडियंस के साथ। और अगर नए आ रहे हैं बच्चे तो ले आओ, कोई कहीं नहीं जा पाएगा फिर, ठीक है। चलिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।